पीरियोडिक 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 कहाँ गया? अरे। ये रहा। ये क्वेश्चन कैसे लगा है? ये 2.16 को मानते हुए पीरियोडिक करके दिखा। हमारा 23 इलस्ट्रेशन है जिसको हमें पीरियोडिक से करना है। अभी तक लीफो फीफो कर लिया हमने, अब उसी सेम क्वेश्चन को हम पीरियोडिक से करके दिखाएंगे कि भैया पीरियोडिक से कैसे करोगे। ठीक है, अब पीरियोडिक के अंदर भी कितने मेथड होंगे बताओ? इसी क्वेश्चन को मैं पीरियोडिक से करके दिखाऊंगा। पीरियोडिक में कितने मेथड होंगे? अगेन तीन, लीफो, फीफो और वेटेड। ठीक है, हालांकि इस क्वेश्चन में कह, कहा गया है कि आप वेटेज एवरेज प्राइस करिए मेथड, लेकिन हम वेटेज से नहीं कर रहे, हम तीनों मेथड से ही इसको करके दिखा देंगे जिससे आपको क्लियर हो जाएगा इसी क्वेश्चन में। ठीक है, सबसे पहले कौन सा ले लेते हैं सर? लीफो ले लेते हैं। इसका कॉन्सेप्ट क्या है? सबसे पहले आप रिसीव लिख लो, सारा का सारा क्या करो, रिसीव लिख लो, फिर उसमें से एक एक करके इशू करते जाओ। तो अगर मैं रिसीव लिखूं तो सबसे पहले हमारे पास तीन चीजें होंगी, क्वांटिटी, फिर रेट, क्वांटिटी रेट के बाद सर अमाउंट। तो पहले अगर हम इसकी बात करें तो एक तारीख को बैलेंस है, कितने क्वांटिटी? 50, कितने रुपए के हिसाब से? तो ये हो गए 200, देखते जाना अभी। फिर आपने खरीदा 5 तारीख को, 5 एक को जो था क्या था हमारे पास, कितने यूनिट? 40, कितने रुपए से? 3, 120। ठीक है, यानी हमारे पास ये पहले रिसीव वाले सारे लिख रहे हैं। इसके बाद पीरियोडिक का मतलब हम इकट्ठा एंट्री करेंगे। इसके बाद कितनी तारीख को था? 8 एक को। 8 एक को कितने यूनिट है? 30, कितने रुपए से? 4, 120। इसके बाद 8 के बाद 15 एक को, 15 एक को मैंने क्या करा सर? 20 यूनिट, कितने रुपए? 5 रुपए, 100। इसके बाद फिर 25 तारीख को हमने करा, 25 तारीख को क्या करा सर? फिर खरीदा 40 यूनिट, कितने रुपए का? 3 रुपए 120। तो ये हमारे पास स्टॉक आ गया। अब इसको मैं एक टेबलर फॉर्म में भी कर देता हूं।
ये लीजिए। चलिए सर ना अब इशू करते हैं, जैसे जैसे इशू होगा लेते जाएंगे। हमारा मेथड कौन सा है सर? लीफो। लीफो में सबसे नए वाला पहले, तो नए वाला ये माल है, ये बेचेंगे पहले दस तारीख को, दस एक को। फिर से हम क्या लिखेंगे सर? क्वांटिटी, रुपीस और अमाउंट, सॉरी रेट। तो सर सबसे पहले दस तारीख को कितने क्वांटिटी बेची आपने दस तारीख को? सत्तर। सत्तर कौन सा लोगे सर? हमारा लीफो है तो हम ये वाला लेंगे। सत्तर कौन कौन सा लेंगे और कैसे लेंगे ये देखते जाओ। सर दस तारीख को सबसे पहले तो चालीस ले लेंगे हम तीन वाले, और बीस ले लेंगे हम पांच वाले, तो चालीस और बीस साठ हुए, और दस ले लेंगे हम चार वाले। ये ऐसे चलेगा हमारा। तो चार तिया बारह, एक सौ बीस, सौ और चालीस, तो ये हो गए टोटल एक सौ साठ और दो सौ साठ का। पहली तारीख को इशू हो गया। इसके बाद इशू कब किया सर? बारह तारीख को। इकट्ठा ही करना है अपने बारह को। तो अब देखा जाए तो ये भी जा चुका है, ये भी जा चुका है, इसमें से बचा है ये भी जा चुका है और ये भी जा चुका है, बचा क्या है? तीस। तीस यूनिट में से भी कितने, दस तो जा ही चुके हैं, तो कितने बचे हुए हैं? बीस। ये दिमाग में रखना पड़ेगा आपको। तो आपको कितने इशू कर रहे हो सर? दस यूनिट कर रहे हो, तो अगेन आपको दस यूनिट करना पड़ेगा। कौन से वाला? ये वाला, चार वाला। तो ये कितने हो गए सर? चालीस। चलिए सर इसको भी टेबुलर फॉर्म में कर दें। यानी ये वाला क्वेश्चन बहुत रेयर पूछा जाता है क्योंकि इसमें ऐसा कुछ है ही नहीं। आप सबसे पहले जो भी रिसीव हो रहा है इकट्ठा लिख लो, उसके बाद जो मेथड चल रहा है उस मेथड के अकॉर्डिंग इसको कन्वर्ट करते जाओ, that's it. चलो बाद में देख लेंगे। बारह के बाद कौन सा आएगा हमारा सर? बारह के बाद बीस तारीख को कितने यूनिट है? बीस। तो बीस तारीख को कितने यूनिट इशू किए हैं? बीस। तो भैया इसमें से अभी भी कितने बचे हुए हैं? दस बचे हुए हैं, तो दस तो हमारे चार वाले हो जाएंगे। अब इस तीस में से निकाल लेंगे, चालीस में से, तो दस यूनिट यहां से निकल गए, कितने वाले? तीन वाले। तो सर ये चालीस और तीस और ये हो गए हमारे सर सत्तर।
चलिए अब 20 के बाद कौन सी तारीख को है सीधा? 24 को 10 यूनिट है, तो सर 24 को 10 यूनिट है, तो अभी इसमें से 40 थे तो 40 में से 10 ही निकले, इसी में से निकल जाएंगे हमारे 10 यूनिट। तो 10 यूनिट कितने वाले? 3 वाले, दैट इज 30। इसका कोई स्पेसिफिक फॉर्मेट नहीं है, वर्किंग नोट तरीके से कैलकुलेशन करके दिखाना है। उसका जैसे हमने फॉर्मेट बनाया था इसका नहीं है। आगे आ जाइए, 24 के बाद क्या है सर? 27। 27 में कितने बच गए हमारे? 5 यूनिट। 5 यूनिट किसमें? इसी में से निकलेंगे, क्योंकि इसमें से कितने निकल चुके हैं हमारे? 10 और 20, तो 5 इसी में से 3, तो दैट इज हमारा 15 और ये आ गया हमारा 15। अब अगर हम बैलेंस की बात करें तो बैलेंस क्या बचा सर? ये 50 वाले 4 और सर इसमें से कितने बचे हैं? 10, नहीं 5 यहां निकले थे ना, 35 थोड़ी, 10 यहां निकल गए, 10 20 25 निकल गए, 15। तो अगर देखा जाए तो ये 200 और प्लस में 45, तो हमारे पास जो बचा है 245। ये मेथड लग गया कौन सा सर? ये मेथड लग गया हमारा लीफो मेथड। आपका पीरियोडिक वाले में यही है, बच्चे कह रहे हैं सर 10 जैन को तो इशू कर रहे हैं तो हम 25 को परचेज कैसे करेंगे? पीरियोडिक में क्या होता है, पीरियोडिक में सबसे पहली बात एक होता है परपेचुअल इन्वेंट्री सिस्टम, एक होता है पीरियोडिक। परपेचुअल तो जैसे जैसे काम हो रहा है लिखते जा रहे हैं। पीरियोडिक में क्या होता है, महीने में एक बार एंट्री करते हैं। तो अब अकाउंटेंट क्या करता है, महीने में एक बार जितना स्टॉक है अपने पास इकट्ठा कर लिया, उसमें से बेच बेच के, जैसे मेथड चल रहा है बेच के फिर बैलेंस बचा के दिखा देता है। परपेचुअल में होता है। अब यहाँ पे ऐसा मत सोचना कि सर हमने इस डेट पे खरीदा तो पहले बेच कैसे दिया, वो चीज नहीं सोचना यहाँ पे। अगर यही मेथड होता, मान लो लीफो की जगह फीफो, तो हम पहले कौन सा बेचते, 50, 70 बेच रहे थे तो 50 इसमें से लेते, 20 इसमें से, फिर आगे कंटिन्यू चलता जाता हमारा ये किसमें सर। और वेटेड एवरेज में क्या होता है, हम ऐसे नहीं करते, पहले इन सबको टोटल करके वेट, अभी मैं वेटेड एवरेज भी करके दिखा दूंगा, पहले एक बार दिखा दूं मैं फीफो करके, फीफो करके दिखा दे, लीफो तो हो गया क्योंकि एक एक क्वेश्चन हो जाएगा तो बेटर रहेगा। चलिए सब कुछ तो यही रहेगा, बस इसको मिटा देते हैं और फिर इसी क्वेश्चन को नाउ अब जो हम किससे करेंगे सर, ये क्वेश्चन बहुत कम एग्जाम में पूछा जाएगा, ध्यान रखिएगा इस बात का। अब इस क्वेश्चन को, सेम क्वेश्चन को हम करने जा रहे हैं फीफो। अब हमारे, अरे यार मैंने ये क्यों मिटा दिया, ये तो परचेज तो परचेज रहना ही था। चलो दोबारा लिख लेते हैं। सारा सामान खरीदा पहले लिख लो। एक तारीख को क्वांटिटी खरीदा पचास भैया चार के भाव से दो सौ। पाँच तारीख को फिर आपने खरीदा कितने भैया चालीस, कितने के भाव से तीन सौ, एक सौ बीस। फिर बीस खरीदा पाँच के भाव से सौ, फिर चालीस खरीदा तीन के भाव से एक सौ बीस। अब फीफो से इशू करोगे तो पहले वाला पहले करोगे पुराने वाला, तो आपने कितने सत्तर यूनिट किए तो पचास तो ये गए। कौन सा? आठ तारीख को कितने यूनिट खरीदे? चार, एक सौ बीस। इसके बाद पाँच सौ, इसके बाद चालीस, तीन, एक सौ बीस। ठीक है, अब चलिए सर हमारा सबसे पहले कौन सा है? फीफो। फीफो में इसमें से कितने बोल रहे हैं भैया बेचे कितने आपने? सत्तर, तो सत्तर का हिसाब लगाओ, पचास तो ये निकल गए, पचास निकल गए, पचास निकल गए चार वाले, तो दो सौ निकल गए। इसके बाद हमें सत्तर बेचने थे तो बीस इसमें से निकलेंगे, बीस कितने? तीन वाले, तो साठ, तो ये हो गए दो सौ साठ। अब आ जाते हैं सर अगला इशू किया हमने दस यूनिट, तो इसमें से बीस ही निकले तो बीस तो पड़े हैं ना यहाँ पे, तो दस यूनिट यहाँ से निकल जाएँगे, कितने? तीन वाले, तीस। अब अगली बार फिर कितने? बीस निकाले, तो अब इसमें कितने पड़े हैं? दस ही बचे, तो दस यहाँ से निकल जाएँगे तीन वाले, और दस इसमें से निकल जाएँगे चार वाले, तो तीस और चालीस सत्तर। सर इसके बाद क्या करा हमने, फिर से दस बेचा, तो यहाँ पे तो पड़ा ही है तो यही बेचेंगे दस। दस कितने वाला? चार वाला। अब लास्ट में कितने बचे हैं सर? पांच। क्या यहाँ पे पड़ा हुआ है हमारे पास? टोटल कितने थे? चार वाले बीस ही निकले ना, अभी दस तो पड़े ना हमारे यहाँ, तो पांच इंटू में चार। अब क्लोजिंग बैलेंस निकालो। बैलेंस कैसे निकालोगे? अब इसमें से कितने पड़े हुए हैं? पांच। पांच कितने वाले पड़े हुए हैं? चार वाले। बीस कितने वाले? पूरे ऐसे पांच वाले। और चालीस कितने पड़े हैं? ऐसे ही तीन वाले। तो बीस, सौ, एक सौ बीस, तो कितने हो गए? दो सौ चालीस। आप क्वांटिटी देखो, अमाउंट में हर बार चेंजेस आएगा, क्वांटिटी में कभी चेंजेस नहीं आएगा। क्वांटिटी देखो कितने, चालीस और बीस साठ और पांच पैंसठ। पीछे वाले में भी देखो आप, पचास और पंद्रह पैंसठ। मेथड कोई सा हो, क्लोजिंग तो हमारे पास वही बचेगा जो कि हम देख रहे हैं अभी। ठीक है, अब इसी को करके दिखा दें एक बार और, किससे करके दिखाएं बताओ?
वेटेड से कर दें, सेम क्वेश्चन वेटेड से कर दें। चलो इस बार मैं परचेज नहीं मिटा रहा, ठीक है, परचेज नहीं मिटा रहा। वेटेज तो इतना आसान है ना, पूछो ही मत, सब खत्म। वेटेज में तो कुछ दिमाग ही नहीं लगाना सर। सबसे पहले टोटल खरीदारी कितने की करी ये कर लो, और टोटल क्वांटिटी कितनी है ये कर लो, और एक रेट निकाल लो। अगर टोटल खरीदारी की बात करें तो 200, 120, 120, 100 और 120, टोटल 660, 50, 40, 30, 20, 40, 180, 660 डिवाइडेड बाय 180, तो ये आ गया 3.66। सर कितने यूनिट टोटल बेचे वो लिख लो टोटल। सर आपने बेचे कितने यूनिट सर? आपने बेचे सर 70, 10, 20, फिर 10, फिर 5। सर टोटल कितने बेच दिए? 70, 10, 20, 10, 5, 115। रेट क्या आया सर? 3.66। खत्म। ये बिक गया बयालीस चार, सॉरी चार सौ इक्कीस। सर बैलेंस कितना बचा? अब बैलेंस आप देखो 180 में से 115 बेचोगे तो कितने बचे? पैंसठ इंसों में 3.66, 237.9। इसमें ना इतना मजा नहीं है इस पॉइंट को करने में, क्योंकि बार बार वही रिपीट होना है। तो पीरियोडिक से हमने सारे के सारे कर दिए। सर अगर क्वेश्चन में रिटर्न या ट्रांसफर होगा तो उसे इशू के तरीके ट्रीट करना है। बिल्कुल हाँ, रिटर्न हो या ट्रांसफर हो या शॉर्टेज हो तो उसको इशू के तरीके से करना है। क्लियर पीरियोडिक लिख दें इसको? चलिए नोट में लिख देते हैं। सर नोट, या शॉर्टेज हो या फिर रिटर्न हो या ट्रांसफर हो, इन सभी को ट्रीट करना है, इन सभी को ट्रीट करना है एज इशू। लीजिए जी, डन।